हेलो फ्रेंड्स, welcome here. आज मैं एक ट्रैवलिंग बैग बना रही हूँ जिसके लिए लाइनिंग के लिए और मेन के लिए ये मैंने क्लोथ लिया है और ये फोम शीट ली है और दो फोम शीट और ली हैं छोटी। तो ये लंबी वाली जो बड़ी वाली फोम शीट है, इसकी मैं लेंथ बता रही हूँ आपको। तो इसकी 46 इंचेस लेंथ है और इसकी जो चौड़ाई है वो आ रही है 19 इंचेस। और छोटी वाली जो दो फोम शीट है इसकी मैं बता रही हूँ, ये साढ़े ग्यारह साढ़े ग्यारह इंचेस की स्क्वायर हैं ये दोनों। अब मैंने यहाँ पर दोनों पीसेस कट कर लिए हैं लाइनिंग के और मेन के, और इनको मैं क्विल्ट कर ले रही हूँ फोम के साथ। तो यहाँ पर क्विल्टिंग कंप्लीट हो रही है और क्विल्ट करने के बाद अब ऊपर से डेढ़ इंच का निशान नीचे की तरफ़ लगाते हुए छोटी वाली शीट पे अभी मैं कट कर रही हूँ, एक शीट ली है मैंने। तो यहाँ मैंने डेढ़ इंच पे इसको काट लिया है और फिर इसी के बराबर लगभग थोड़ी सी है, हाफ़ इंच बड़ी मैंने इसमें जिपर ली है, इसको कट करके और इसको इस तरह से मैं ज्वाइन करूँगी। ऊपर का हिस्सा जो है उस पर पलट के रखूँगी और ज्वाइन कर दूँगी इसे। और यहाँ पहले मैं इसमें रनर डाल ले रही हूँ, तो ये रनर पड़ गया है। और अब जिप को इस पर कनेक्ट कर रही हूँ, जिप की सीधी साइड अंदर है, ऊपर से टॉप स्टिच दे दिया है पलट के। ये कंप्लीट हो गया। अब जो हिस्सा काटा था उसको रख के ऐसे ज्वाइन करना है। तो यहाँ पर इसको भी मैं ज्वाइन कर ले रही हूँ और जब ये ज्वाइन हो जाएगा तो पलट के टॉप स्टिच दे दी मैंने। तो इस तरह से ये पॉकेट कंप्लीट हो गई है साइड वाली। लेकिन इसके लिए अभी पॉकेट बनाने के लिए ये कपड़ा मैंने काटा है, इससे थोड़ा बड़ा पिन लगा के इसको स्टेबल कर लूँगी और फिर इसको स्टिच कर दूँगी। तो जो ये साइड वाले फ्लैप है बैग के, ये पॉकेट जैसे हो जाएँगे। एक बना ली है और इसी तरह दूसरी भी बना ली है। तो ये काफ़ी बड़ी पॉकेट बनी है, ये दो पॉकेट हो गई साइड्स की। और दो छोटी छोटी और मैंने काटी हैं। इसकी जो लंबाई चौड़ाई सेम है, नाइन इंटू नाइन इंचेस की हैं ये पॉकेट्स। ये भी जिपर पॉकेट है। दो छोटी छोटी एट बाई एट की ये स्क्वायर और काटे हैं, ये भी पॉकेट हैं। अब मैंने हैंगिंग स्ट्रिप के लिए फिफ्टी टू इंचेस की दो स्ट्रिप्स बनाई हैं और इसको भी मैं सिल ले रही हूँ। तो ये हैंगिंग स्ट्रिप कंप्लीट हो गई है। अब बैग वाले पार्ट को मैं बीच में करके और इसका सेंटर फाइंड कर लूँगी और इस पे सेंटर पे मैं लाइन ड्रॉ कर रही हूँ।
इस तरह से लाइन ड्रॉ हो गई। अब सेंटर से एक साइड मैं साढ़े पाँच पे एक निशान लगाऊंगी फाइव पॉइंट थ्री पे, और सेंटर से फिर दूसरे साइड पे भी फाइव पॉइंट थ्री पे एक निशान और लगाऊंगी और इन निशान पे भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ले रही हूँ, जिससे कि अच्छे से समझ में आए। अब जो सेंटर से ऊपर वाली लाइन है उधर की तरफ चलते हैं और इधर साइड से फाइव इंच पे एक मार्क कर रही हूँ मैं और दूसरे साइड भी फाइव इंच पे एक मार्क कर रही हूँ। और जो नीचे वाली लाइन है इससे ऊपर की तरफ दो पे मार्क करना है। अब ये तीनों मार्क को मत फॉलो करते हुए इस पे अंदर वाली एक पॉकेट लेंगे और रख देंगे इसके ऊपर इसी निशान पे लगाते हुए और तीन तरफ इस पे सिलाई दे देंगे अंदर की पॉकेट। इसी तरह से सिलाई मैं दे रही हूँ, इसी तरह दूसरे पार्ट पे भी ऐसे ही करना है। अब अंदर वाली पॉकेट की सिलाई को फॉलो करते हुए यहाँ पर मैं निशान दे दे रही हूँ इस तरह से और इस पे बाहर वाली पॉकेट जो नाइन बाई नाइन की है वो रख के और इसी के ऊपर यहाँ पे सिलाई दे दूँगी। अंदर की एट बाई एट है और बाहर की नाइन बाई नाइन है, तो सिलाई क्रॉस नहीं करेगी, तो चारों तरफ इस पे सिलाई देनी है। तो ये एक मैं ज्वाइन करके बता रही हूँ, नेक्स्ट वाली और भी करनी है। अब मैं स्ट्रिप ज्वाइन करती हूँ, हैंगिंग स्ट्रिप। तो ऊपर से मैं 20 इंच पे यहाँ निशान लगा रही हूँ एक साइड पे, दूसरे साइड पे 20 इंच पे निशान लगा ले रही हूँ और एक हैंगिंग स्ट्रिप लग बता रही हूँ करके इस पे पिन लगाती हूँ यहाँ तक जहाँ तक ये पॉकेट है और पॉकेट को पूरा कवर करते हुए, किनारे का हिस्सा कवर करते हुए ये जाना है इसको स्ट्रेट लेकर और जहाँ तक ज्वाइन करना वहाँ तक मैं पिन लगा रही हूँ। इसी तरह दूसरी साइड भी कर लेनी है ऐसे ही और करके फिर मैं ये सिल ले रही हूँ। तो ये अभी मैं एक ही हैंगिंग स्ट्रिप मैंने बताया, दूसरी और भी लगानी है। तो इस तरह से ये देखिए, ये साइड भी बिल्कुल सेम ऐसे ही कंप्लीट करना है। तो ये दोनों कंप्लीट हो गए हैं। अब मैं बीच में मोड़ रही हूँ इसको और एक साइड के फ्लैप को लेके इस पर अब जिपर कनेक्ट करनी है। तो इससे थोड़ी आधा आधा इंच एक्स्ट्रा लेके और दो जिप रनर डाल के और इसको उल्टा करके यहाँ पर एक फ्लैप पर उल्टा करके और इसको स्टिच कर लेना है यहाँ पर और पलट के फिर टॉप स्टिच देंगे। तो ये भी काम करते हैं मशीन पे। यहाँ पे मैं स्टिच कर ले रही हूँ।
और फिर इसको पलट के इस पर टॉप स्टिच देती हूँ। अब ये कनेक्ट हो गई है। अब दूसरे हिस्से को इससे जिपर से कनेक्ट करने के लिए बैक को उल्टा करना है। उल्टा करने के बाद यहाँ पर जॉइन करते हुए दूसरे हिस्से को सिलाई देनी है। तो जिपर के दूसरे हिस्से को, बैक के दूसरे हिस्से से सिलाई मैंने दे दी है। अब इस पर टॉप स्टिच देनी तो बैक को सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद फिर जिपर को खोल लेंगे, दोनों रनर हटा के खोल लेंगे और खोलते हुए इस पर टॉप स्टिच देंगे। तो इस तरह से ये जिपर पूरा लग के कंप्लीट हो गया है। अब ये साइड्स वाले जो फ्लैप थे जो कि मैंने पॉकेट बना लिए थे, इसको कनेक्ट करेंगे। तो इसका सेंटर फाइंड करेंगे और यहाँ पर जिपर के बिल्कुल बीचों बीच रख के पिन से इसको स्टेबल करेंगे। तो तीन पिन दो कॉर्नर पे और बीच में। इसी तरह नीचे भी बीच में पिन लगाएँगे, दो कॉर्नर पे लगाएँगे। फिर साइड वाले हिस्से को भी इसी तरह कनेक्ट कर लेंगे एक एक पिन से। ये कनेक्ट हो गया, अब इस पर सिलाई कर लेते हैं चारों तरफ। तो यहाँ चारों तरफ मैं इस पर सिलाई कर ले रही हूँ और इसी तरह बगल वाली नेक्स्ट पॉकेट भी कनेक्ट करेंगे। और ये मैंने इसके लिए पाइपिंग ली है और पूरी रफ एजेस कवर करेंगे पाइपिंग से। तो पाइपिंग से ये कवर कर रही हूँ मैं इसे, जिससे कि ये दोनों कंप्लीट हो गई है लग के पाइपिंग और बैग पूरा कंप्लीट हो गया। मैंने सीधा कर लिया है बैग, काफ़ी स्पेसिंग, काफ़ी जंबो बैग बना है। एक पॉकेट ये है, दूसरी ये साइड्स में पॉकेट है, ये काफ़ी बड़ी है। फिर इधर सामने की ओर ये पॉकेट है, जिपर है ये भी। तो चार जिपर पॉकेट अंदर हो, बाहर की तरफ हो गई हैं और दो सिंपल पॉकेट अंदर की तरफ हैं, एट बाई एट वाली ये और ये दूसरी तरफ। तो बैग पूरा बन के कंप्लीट हो गया। So thank you watching friends.